राग देशकार राग देशकार की उत्पत्ती बिलावल थाट से हुई है इस राग में मध्यम और निशाद यानि म और नी ये दोनों स्वर वर्जित हैं अर्थात इन दोनों स्वरों के प्रयोग इस राग में नहीं हुते शेश पाँच स्वरों के प्रयोग होते हैं इस प्रकार इस राग के आरोह और अवरोह में पाँच पाँच स्वरों के प्रयोग होने के कारण इस राग की जाती ओडव ओडव है राग देशकार और भूपाली में काफी समानता है अतह राग देशकार को भूपाली से अलग करने के लिए धैवत यानि धा का प्रियोग बड़ी कुछलता से किया जाता है इस राग का वादी स्वर धैवत यानि धा है और समवादी स्वर गंधार यानि गह है इस राग का गायन समय दिन का दूसरा प्रहर है यह एक गंभीर प्रकृती का राग है राग देशकार के आरोह अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिए आरोह सारे गायन प्रकृती का राग है और अब सुनिए आरोह इस राग की पकड इस प्रकार है अब प्रस्तुत है राग देशकार की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्धलय में निबद्ध है इसमें सोलह मात्राएं होती है पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई अब प्रस्तुत है इस स्वर्मालिका का अंतरा पागापदा सारे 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 अभी आपने सुनी राग देशकार की स्वर्मालिका अब सुनिए इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल हैं कितना सुन्दर कितना मनहर पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई कितना सुन्दर कितना मनहर देखो यह इंद्र धनुष निकला देखो यह इंद्र धनुष निकला कितना सुन्दर कितना मनहर देखो अंतरा कितना सुन्दर कितना मनहर कितना सुन्दर अभी आपने सुनी राग देशकार की स्वर्मालिका साथ ही सुनी इस स्वर्मालिका पर आधारित रचना कितना सुन्दर कितना सुन्दर कितना सुन्दर सुन्दर कितना सुन्दर कितना सुन्दर कितना सुन्-धैर-चना सबसे आधार-चना साथ है